Okay, so uh, now I will discuss about the classes of phenolics or the examples of the phenolics. देखिए कुछ जितने भी एग्जाम्पल हैं जो भी फिनोलिक्स कंपाउंड प्लांट में प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि मोस्ट अबंडेंट है, ठीक है, सबसे ज्यादा जो पाए जाते हैं प्लांट में वो फिनोलिक्स ही पाए जाते हैं, तो उनको डिफरेंट क्लासेस में या डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। टर्पीन ध्यान रहे मोस्ट डाइवर्स क्लास है, सबसे ज्यादा जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट पाए जाते हैं पूरे सिस्टम में, पूरे लिविंग सिस्टम में, वो टर्पीन्स हैं, लेकिन मोस्ट अबंडेंट जो है प्लांट में वो है फिनोलिक्स। तो फिनोलिक्स में कुछ जो है आपकी ग्रुपिंग की गई है, जैसे कि एक ग्रुप होता है काउमेरिन। काउमेरिन एक ग्रुप है, काउमेरिन टाइप के या काउमेरिन के बहुत सारे एग्जांपल्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा लिग्निन एक ग्रुप है प्लांट में फिनोलिक्स का। इसके अलावा एक और लार्ज ग्रुप है, खुद फिनोलिक्स में एक बहुत लार्ज ग्रुप है फ्लेवेनॉइड्स। अप्रोक्सीमेटली 5000 या 5000 से भी ज्यादा फ्लेवेनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। और एक और ग्रुप है टेनिन्स। तो अगर फिनोलिक्स के एग्जाम्पल भी पूछे जाएं तो एग्जाम्पल हमें क्लास वाइज भी पता होना चाहिए कि काउमेरिन एक क्लास है, वो फिनोलिक्स है। लिग्निन जो कंपाउंड है सेल वॉल का जो कंपोनेंट है सेकेंडरी सेल वॉल का, एक वाटर इंसॉल्युबल कंपाउंड जो थिक बनाता है प्लांट को या प्लांट सेल को, वो भी फिनोलिक्स है। फ्लेवेनॉइड्स जो होते हैं खुद, ठीक है, फ्लेवेनॉइड्स भी जैसे एंथोसाइनिन्स, जैसे फ्लेवॉन्स, ठीक है, फ्लेवेनॉल्स, आइसोफ्लेवेनॉइड्स, तो ये सब भी क्या है आपके फिनोलिक्स हैं। और टेनिन कंपाउंड, कुछ टॉक्सिक टेनिन कंपाउंड्स होते हैं प्लांट के अंदर जो प्लांट को रेजिस्टेंट बनाते हैं फंगस या पैथोजन से, क्योंकि वो टॉक्सिक है तो उस आने वाले पैथोजन को क्या है अटैक करते हैं। फाइटोएलेक्सिन जो मैंने कल बताया था बिहेवियर, उसके अकॉर्डिंग, तो ये सब क्या है फिनोलिक्स हैं। सो पर्टिकुलरली पहले हम डिस्कस करेंगे काउमेरिन के बारे में। Firstly we will discuss the coumarin. Coumarin जो है ये फिनोलिक्स हैं, फिनोल्स हैं, और फिनोल्स में भी पर्टिकुलरली कौन से हैं, फिनाइल प्रोपेनॉइड्स हैं। फिनाइल प्रोपेनॉइड्स हैं, इसका मतलब इसमें टोटल नाइन कार्बन होते हैं। नाइन कार्बन का अरेंजमेंट क्या है, C six C three. C six C three का मतलब एक एरोमेटिक रिंग है, this is the aromatic ring, और तीन कार्बन होते हैं। ये सी थ्री कार्बन यूनिट है, ये सिक्स, सिक्स कार्बन यूनिट है। This is example of phenyl propanoid. इसके अलावा काउमेरिन के अलावा सिनेमिक एसिड, सिनेमिक एसिड या ट्रांस सिनेमिक एसिड जो कि बन रहा था, इंटरमीडिएट था सिंथेसिस के दौरान, वो भी फिनाइल प्रोपेनॉइड होता है, ठीक है। काउमेरिन भी फिनाइल प्रोपेनॉइड है। कुछ और फिनाइल प्रोपेनॉइड होते हैं जैसे कि कैफिक एसिड या फेरुलिक एसिड।
ओके, ये क्या है आपके कुछ फिनाइल प्रोपेनॉइड्स हैं, और particularly phenyl propanoid lactones, phenyl propanoid lactones, phenyl propanoid तो है ही है, उसके साथ लैक्टोन ग्रुप भी है, उनको बोला जाता है काउमेरिन। तो क्योंकि हम ओनली काउमेरिन डिस्कस कर रहे हैं, I have already discuss about example of the phenyl propanoids. Coumarin के अलावा cinnamic acid, caffeic acid, ferulic acid, ये तो फिनाइल प्रोपेनॉइड है ही है, ठीक है, यानी C six C three unit है। और फिनाइल प्रोपेनॉइड लैक्टोन पर्टिकुलरली नाम है काउमेरिन का, काउमेरिन जो कि एक फिनॉल है। 300, अराउंड 300 काउमेरिन मिलते हैं प्लांट्स के अंदर। अब देखिए काउमेरिन एक क्लास है, कोई पर्टिकुलर, अ, फिनोलिक्स तो है नहीं एग्जैक्टली, खुद काउमेरिन में भी अलग-अलग फिनोलिक्स होंगे, तो इसका सोर्स जो है एक प्लांट नहीं है कोई भी फिक्स। 300 से ज्यादा काउमेरिन मिलते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में मिलते होंगे। ओके, उसमें भी कोई पर्टिकुलर काउमेरिन है वो हो सकता है होस्ट स्पेसिफिक हो कि किसी एक ही प्लांट में मिलता है, कोई पर्टिकुलर फंक्शन करता हो, लेकिन क्लास जो है पूरी काउमेरिन, उसके लिए हम क्या कहेंगे, ये सभी प्लांट्स में मिलते हैं। उसके अलावा ये फंगस में भी मिल सकते हैं। तो काउमेरिन का जो सोर्स है, coumarin which is a phenyl propanoid lactone having a C six C three unit, okay, there are total more than 300 of coumarin found in the plants as well as the fungus. So coumarin के एग्जांपल की अगर बात करें हम, तो एक काउमेरिन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्लांट के अंदर, काउमेरिन क्लास में अब हम एग्जांपल की डिस-, अ, बात करते हैं, तो एक काउमेरिन है आपका स्कोपोलेटिन। सीड जर्मिनेशन में या सीड डोरमेंसी में मैंने पढ़ाया भी हुआ है ये फिफ्थ सेम में, तो ठीक है। स्कोपोलेटिन जो होता है, स्कोपोलेटिन, अ, स्कोपोलेटिन का मेन काम है सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करना। ये एक फिनोलिक्स है जो प्रेजेंट होता है सीड कोट में, प्रेजेंट इन सीड कोट। अगर सीड कोट में स्कोपोलेटिन काउमेरिन है, particularly coumarin which is a phenol, तो स्कोपोलेटिन अगर काउमेरिन सीड कोट में प्रेजेंट है तो ये इनहिबिट करके रखता है सीड जर्मिनेशन को, सीड को जर्मिनेट नहीं होने देगा, चाहे कितने ही जो फैक्टर्स हैं वो अवेलेबल क्यों ना हो, ठीक है। तो ये most abundant, most abundant coumarin है। बहुत सारे प्लांट्स के सीड के अंदर स्कोपोलेटिन प्रेजेंट होता है, वो सभी प्लांट्स मेनली जो नहीं क्या कर पा रहे, जर्मिनेट नहीं कर पा रहे। इसको डिस्कवर किस प्लांट से किया गया था, यानी सोर्स की अगर बात करें हम, सोर्स प्लांट, इसका मतलब ये नहीं है कि केवल उसी में मिलता है। इसको डिस्कवर सबसे पहले कहां से किया गया था, एक प्लांट होता है स्कोपोलिया जापोनिका, तो उसी के नाम पर इसको रख दिया गया इस काउमेरिन को, this is J. Scopolia japonica जो प्लांट है वहां से इसको एक्सट्रैक्ट किया गया था इस पर्टिकुलर काउमेरिन को, जिसका नाम है स्कोपोलेटिन, और इसका फंक्शन है सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करके रखना। एक और काउमेरिन है डाइकाउमेरोल, काउमेरिन देखिए, दो या तीन जो भी एग्जांपल हम पढ़ते हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं। डाइकाउमेरोल जो होता है आपका फंगस में भी और प्लांट्स में दोनों में मिलता है, fungi as well as plants. ये क्या है आपका? एंटीकोगुलेंट है, ब्लड थिनर है, ब्लड की जो क्लोटिंग होती है उसको प्रिवेंट करता है, ठीक है, ब्लड क्लोटिंग को जल्दी नहीं होने देगा, ब्लड थिनर है, एंटीकोगुलेंट है, ये इसकी प्रॉपर्टी है इस डाइकाउमेरोल की। तो ये फंगस में भी मिलता है और प्लांट में भी मिलता है। प्लांट जिसमें सबसे पहले इसको, अ, सोर्स जो होंगे मैनी प्लांट्स होंगे, केवल एक में नहीं मिलता, many plants as well as fungus. But सबसे पहले जो डिस्कवर किया गया था तो इसको डिस्कवर किया था एक प्लांट में, मेलीलोटस में, या मेलीलोटस, मेलीलोटस प्लांट जिसको स्वीट क्लोवर भी बोलते हैं, ठीक है, येलो ऑरेंज स्वीट क्लोवर या स्वीट क्लोवर बोलते हैं, या स्वीट क्लोवर हे बोलते हैं इस प्लांट को। मिली, अ, मेलीलोटस साइंटिफिक नेम है। इस प्लांट के अंदर से डाई काउमेरोल जो कि एक काउमेरिन है, और काउमेरिन हमें पता होना चाहिए क्या है, खुद फिनोलिक्स है। पहली क्लास पढ़ रहे हैं हम काउमेरिन फिनोलिक्स की। So this is also an important. इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट काउमेरिन होता है aflatoxin B one, aflatoxin B one. ये जो है आपका ये माइकोटॉक्सिन है या कार्सिनोजन है, कैंसरस कॉजिंग केमिकल है ये, ठीक है। तो ये भी जो इसका भी सोर्स है जो है वो प्लांट्स और फंगस हैं। देखिए ये दोनों डाइकाउमेरोल और एफ्लाटॉक्सिन बी वन दोनों ही फंगस और प्लांट से मिल रहे हैं। फंगस जिससे ये मिलते हैं, जो मेन सोर्स है एफ्लाटॉक्सिन बी वन का, अब ये मैनी प्लांट्स में नहीं मिलता पर्टिकुलरली, कुछ ही प्लांट्स में देखने को मिलता है। और सबसे ज्यादा जो है या स-, जहां से ये सिंथेसाइज किया गया था वो किया गया था एक फंगस से, एस्परजिलस से, एस्परजिलस फ्लेविस ये स्पीसीज है, एस्परजिलस फ्लेविस स्पीसीज, या एक और स्पीसीज थी पैरासिटिकस, पैरासिटिकस। तो यहाँ पे कुछ मैंने सोर्स भी लिख दिया जहां से इनको ऑब्टेन्ड किया गया था, बट ऐसा नहीं है कि ये होस्ट स्पेसिफिक है, तीनों में से कोई भी जो है होस्ट स्पेसिफिक नहीं है, सभी प्लांट, अ, सभी में नहीं, मैनी प्लांट्स में या फंगसेस में मिलते हैं मेनली ये दोनों, और स्कोपोलेटिन फंगस में नहीं मिलता, ये मोस्टली प्लांट्स में मिलता है जहां पे सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट किया हुआ है ड्यू टू सीड कोट, क्योंकि सीड कोट में ये केमिकल प्रेजेंट है। So this is about the coumarin. Next class की हम बात करते हैं, that is flavonoids. After the coumarin there is one more important class और one more large class, flavonoids, more than 5000। Okay, 5000 से भी ज्यादा, मोर देन 5000 फ्लेवोनॉइड्स मिलते हैं प्लांट्स के अंदर। तो फिनोलिक्स की भी लार्जेस्ट क्लास है ये, Tannin, among the tannins, among the lignin, among coumarin and among flavonoids, largest class जो है वो फ्लेवेनॉइड्स है, क्योंकि 5000 से भी ज्यादा जो है आपके फिनोलिक्स वो अकेले फ्लेवेनॉइड्स ही होते हैं। तो इनका जो मेन काम है फ्लेवेनॉइड्स का, इनका मेन काम है कलर इंपार्ट करना। कलर देते हैं प्लांट पार्ट्स को, ठीक है। Plant parts mainly like flower, flower में भी petals, okay, fruits, botanical fruits, जैसे कुछ वेजिटेबल्स जो हैं, तो वेजिटेबल्स जो है बॉटनिकल फ्रूट ही हैं, तो वेजिटेबल्स के पार्ट्स, लीव्स को फॉरेन कंट्रीज में या इंडिया में भी कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनके लीव्स जो हैं वो कलर होते हैं, यानी क्लोरोफिल से ज्यादा उनके अंदर डिफरेंट पिगमेंट्स हैं जिनकी वजह से वो कलर्ड हैं, ठीक है। तो उन सबको कलर देना इनका मेन काम है। उसके अलावा ये भी जो है पैथोजन अटैक से बचाते हैं, ब्राइट कलर देते हैं तो पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करते हैं। तो सबसे मेन काम तो क्या है, कलर देना है। फ्रूट है जैसे कि ब्लूबेरी है, ठीक है, ब्लैकबेरी है या रेस्पबेरी है, ठीक है, ब्रिंजल है या एग प्लांट जिसको बोलते हैं, उसका जो फ्रूट है पर्पल होता है ब्रिंजल एग प्लांट, तो वो सब एंथोसाइनिन पिगमेंट की वजह से है। तो सबसे मेन फंक्शन कहें तो वो तो कलर इंपार्ट करना ही है। उसके अलावा कुछ सेकेंडरी फंक्शन भी है कि कुछ पैथोजन अटैक करते हैं, कुछ पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करेंगे क्योंकि वो पेटल्स को कलर दे रहे हैं, पर्टिकुलरली फ्लावर के पेटल्स को। ये तो प्लांट के लिए फंक्शन है। और उसके अलावा मेडिसिनल वैल्यूज भी होती है इनकी। मेडिसिनल वैल्यू प्लांट की नहीं है, मेडिसिनल वैल्यू हमारे लिए। जब हम उनको ऑब्टेन्ड कर लेते हैं किसी प्लांट से तो उनके मेडिसिनल यूज भी देखे जाते हैं। तो फ्लेवेनॉइड्स जो होते हैं, फ्लेवेनॉइड का मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया था generally C six, C three and C six. तो क्योंकि आपका सी सिक्स सी थ्री है तो फिफ्टीन कार्बन है फ्लेवेनॉइड्स में, बाई फ्लेवेनॉइड्स में थर्टी कार्बन थे। जब हम क्लासिफिकेशन पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था फ्लेवेनॉइड्स में फिफ्टीन थे और बाई फ्लेवेनॉइड्स में जो है आपके थर्टी कार्बन थे। तो वही होगा आपका, दो एरोमेटिक रिंग होंगी, बीच में तीन कार्बन होंगे, ठीक है, इस तरह से। तो ये जो है आपके फ्लेवेनॉइड्स हैं। अब फ्लेवेनॉइड में भी सब क्लासेस होती हैं, उन सब क्लासेस में भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पे जो आपके ये 15 कार्बन यूनिट है, यानी ये C six, C three, C six ये जो ये यूनिट है, इसमें अलग-अलग तरह के, अ, जो कंपाउंड है उनमें OH ग्रुप का नंबर वेरी करता है, प्लस कुछ में जो है शुगर्स भी अटैच होती हैं। शुगर भी as a group in aromatic rings के साथ या कार्बन के साथ क्या होती हैं, अटैच होती हैं। तो वो सारे कंपाउंड क्या कहलाते हैं, फ्लेवेनॉइड्स। तो अब जो फ्लेवेनॉइड्स हैं ये फिनाइल प्रोपेनॉइड्स नहीं है, क्योंकि फिनाइल प्रोपेनॉइड्स में तो क्या था C six C three, coumarin जो थे वो फिनाइल प्रोपेनॉइड्स थे, फ्लेवेनॉइड्स जो है वो आपके खुद एक क्लास है टर्पीन्स की जिसमें 15 कार्बन होते हैं, ना कि 9 कार्बन।
ओके, तो फ्लेवेनॉइड्स जो कि एक बहुत कॉमन वर्ड है, उसके कुछ सब क्लासेस मैं आपको बता देता हूँ। सब क्लासेस में भी एक डोमिनेंट क्लास है एंथोसाइनिन। एंथोसाइनिन खुद पिगमेंट्स हैं जो कि किस नेचर के होते हैं, फ्लेवेनॉइड नेचर के। एक और सब क्लास होती है फ्लेवॉन्स, मेनली सिट्रस फैमिलीज में पाई जाती है, नींबू के जो, अ, प्लांट है उसकी फैमिली के, उन सब में फ्लेवॉन्स पाए जाते हैं मेनली। उसके अलावा भी कुछ प्लांट्स में मिलते हैं। फ्लेवेनॉल्स होते हैं, फ्लेवेनॉल्स भी मेनली लेमन फैमिली में पाए जाते हैं या सिट्रस फैमिलीज में पाए जाते हैं। उसके अलावा आइसोफ्लेवेनॉइड्स होते हैं, आइसोफ्लेवेनॉइड्स भी देखिए सारे फ्लेवेनॉइड हैं, तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है कि 15 कार्बन के ही होंगे, कोई भी बाई फ्लेवेनॉइड नहीं है। तो फ्लेवॉन्स और इसके अलावा आइसोफ्लेवॉन्स, ये कुछ सब कैटेगरी है। सो पर्टिकुलरली एंथोसाइनिन की बात करते हैं सबसे पहले, ठीक है। Anthocyanin which is a flavonoid. एक कंपाउंड आता है साइनिडिन, ये हम पढ़ रहे हैं एंथोसाइनिन्स। साइनिडिन जो है ये एक एंथोसाइनिन है। सोर्स जो है इसका, यहाँ हम सोर्स लिखेंगे और यहाँ लिखेंगे यूज। तो किसी एक पर्टिकुलर प्लांट में नहीं मिलता। सोर्स क्या क्या हो सकते हैं, ग्रेप हो सकता है, ठीक है, ब्लैकबेरी हो सकते हैं, उसके अलावा ब्लूबेरी हो सकते हैं, उसके अलावा एप्पल हो सकता है, कैबेज हो सकता है। तो साइनिडिन क्या है, इनके अंदर मिलेगा। अब प्लांट के लिए तो फंक्शन क्या परफॉर्म करता है, ग्रेप्स का कलर, ब्लैकबेरी का कलर, ब्लूबेरी का कलर, एप्पल का कलर या कैबेज का कलर। कैबेज व्हाइट होती है, बट मैं यहाँ पे पर्पल कैबेज की बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ जो होती है वो कैबेज व्हाइट होती है, वो कलर नहीं देते साइनिडिन। तो प्लांट के अंदर तो कलर देने का काम करते हैं। जब, अ, other than the plant uses, क्योंकि सेकेंडरी मेटाबोलाइट की तरह हम, अ, जिसकी बात करेंगे, तो ये जो होता है एंटीऑक्सीडेंट है, मेडिसिनल यूज है इसके, एंटीऑक्सीडेंट है, ऑक्सीडेशन जहाँ भी हो रहा होता है किसी चीज का उसको प्रिवेंट करता है। हार्ट अटैक में काम आता है, हार्ट अटैक लाने के लिए नहीं, हार्ट अटैक प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। एंटी कैंसरस है, तो ये कुछ इसके यूज हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है साइनिडिन। इसके अलावा एक एंथोसाइनिन और होता है मेल्वेडिन। मेल्वेडिन जो होता है वो प्रेजेंट होता है आपका वाइटिस विनिफेरा में। वाइटिस जो प्लांट है जिनसे रेड वाइन बनती है, तो रेड वाइन का रेड कलर इस मेल्वेडिन पिगमेंट की वजह से ही होता है, ठीक है। या एक प्लांट होता है प्रीमूला प्लांट, प्रिमूला एक प्लांट है, ब्लू कलर का ब्यूटीफुल प्लांट होता है, उसका ब्लू कलर जो होता है वो मेलविडिन की वजह से होता है। तो इसका मेन काम कलर इंपार्ट करना है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज नहीं है इसकी। एक और एंथोसाइनिन होते हैं डेल्फिंडिन, ठीक है, मेलविडिन जहां पे डीआईएन लगा है ये रिप्रेजेंट कर रहा है एंथोसाइनिन्स को। तो डेल्फिंडिन है, इसका सोर्स जो है, सोर्स प्लांट वो फिक्स है, डेल्फिनियम होते हैं, ओके, उनको ब्लू कलर देता है। डेल्फिनियम हमारे कॉलेज में भी है, अभी हम ग्रो नहीं कराएंगे, जनरली जनवरी में सीजन में ग्रो करता है डेल्फिनियम, ठीक है, आप गूगल करके भी देख सकते हैं। तो उनको कलर इंपार्ट करना, और अगर एसिडिक मीडियम में ये प्रेजेंट रहते हैं तो वहां रेड कलर देते हैं। डेल्फिनियम भी होते हैं कुछ रेड कलर के, वहां भी डेल्फिनिडिन होंगे रिस्पॉन्सिबल, ब्लू कलर में भी डेल्फिनिडिन होते हैं। और ग्रेप जो होते हैं रेड कलर के ग्रेप्स पर्टिकुलरली एसिडिक मीडियम की वजह से वहां पे ये रेड कलर इंपार्ट करते हैं। तो इनका भी फंक्शन क्या है, कलर इंपार्ट करना। उसके अलावा एक और एंथोसाइनिन है पियोनिडिन। पियोनिडिन जो होते हैं वो उनका जो सोर्स प्लांट है वो होता है morning glory plant. Blue colour का एक और बहुत ब्यूटीफुल प्लांट होता है जिसको मॉर्निंग ग्लोरी प्लांट बोलते हैं, उसका जो ब्लू कलर है वो इस एंथोसाइनिन की वजह से है, और एंथोसाइनिन इसका मतलब फ्लेवेनॉइड है, सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, ओके। उसके अलावा एक प्लांट होता है पियोनी। पियोनी प्लांट का पर्पल कलर वो भी इस पिगमेंट की वजह से, पियोनिडिन की वजह से होता है, तो ये भी कलर इंपार्ट करता है। चलिए कुछ और, अ, जो है डिस्कस करते हैं फ्लेवोनॉइड्स। ये तो केवल एंथोसाइनिन्स थे, फ्लेवोनॉइड्स में और भी कैटेगरी मैंने बताई थी, जैसे कि फ्लेवोनॉल्स, ठीक है, या फ्लेवॉन्स। एक फ्लेवोनॉइड होता है क्वेरसिटिन। क्वेरसिटिन एंथोसाइनिन नहीं है, ये है flavonol, this is a flavonol. तो ये जो होता है इसका यूज जो है, यूज एंड सोर्स, तो इसका यूज है ये आपका सप्लीमेंट की तरह यूज होता है। सप्लीमेंट आप समझते हैं, ठीक है, न्यूट्रिटिव फूड होते हैं, तो एज ए सप्लीमेंट ये यूज होता है। और ये पाया जाता है ऑनियन में, ठीक है, उस वाइटिस प्लांट में ही, यानी रेड वाइन में, ग्रीन टी में, एप्पल में, गिंको बाइलोबा में, गिंको बाइलोबा जो कि एक, अ, जिम्नोस्पर्म है, लिविंग फॉसिल है, उनके अंदर पाया जाता है क्वेरसिटिन। तो ये भी पूछा जाता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा एक और है फ्लेवोनॉइड र्यूटिन। र्यूटिन जो होता है ये एक मिक्स है, ठीक है, मिक्स किसका है, क्वेरसिटिन। क्वेरसिटिन एक फ्लेवोनॉइड है, इसके अंदर जब एक शुगर, एक डाइसेकेराइड शुगर रूटिनोज, डाइसेकेराइड है। रूटिनोज शुगर जब क्वारसिटिन फ्लेवोनॉइड में मिक्स कर दी जाती है तो बनता है रूटिन। तो रूटिन भी एक अनदर तरह का क्या है आपका फ्लेवेनॉल है, फ्लेवेनॉल है, mix of flavanol, sugar plus flavanol, ठीक है। तो रूटिन की मेडिसिनल वैल्यूज बहुत ज्यादा है। ये क्या करता है, ब्लड वेसल्स को स्ट्रेंथन करता है, ब्लड वेसल्स स्ट्रेंथन। तो ब्लड वेसल्स को स्ट्रेंथन करेगा तो हार्ट अटैक से प्रिवेंट करेगा, और ये जो है anti cancerous side effect show करता है, यानी कैंसर के जो साइड इफेक्ट है उनको कम कर सकता है, डायरेक्ट कैंसर को कम नहीं करता। एंटी कैंसरस है और साइड इफेक्ट्स को क्या करता है, ओवरकम करता है। तो हम ये नहीं कह सकते डायरेक्टली एंटी कैंसरस ही है, साइड इफेक्ट अगर कुछ हो जाते हैं कैंसर की दवाई की वजह से या कैंसर की वजह से तो उनको ओवरकम कर सकता है। This is rutin. Rutin का सोर्स जो है वो होते हैं सिट्रस फ्रूट। रूटीन नाम से ही पता चल रहा है, रूटेसी फैमिली होती है ना सिट्रस फ्रूट्स की, तो वहां से ऑब्टेन्ड होता है। उसके अलावा जेनिसिटिन होता है एक, जेनिसिटिन आइसोफ्लेवोन है, ये आइसोफ्लेवोन फ्लेवेनॉल्स, ठीक है, ये फ्लेवोनॉइड्स के सब क्लास अभी मैंने डिस्कस किए थे जस्ट टेन मिनट्स बिफोर, तो आप रिकॉर्डिंग बैक करके उनको देख सकते हैं। तो आइसोफ्लेवोन जो होते हैं इसका सोर्स है particularly soybean, lupin plant, beans, coffee, these are some sources. ये इसके यूज हैं यहां तक, ठीक है। अब इसके यूज की बात करें हम, जेनेसिटिन के जो आपके यूज हैं, तो ये क्या करता है, एंजियोजेनेसिस को प्रिवेंट करता है, प्रिवेंट एंजियोजेनेसिस। जो एक्सेस ब्लड, अ, फॉर्मेशन होती है आपकी, ब्लड वेसल्स की फॉर्मेशन होती है कैंसर के दौरान, उसी की वजह से प्रोलिफरेशन होता है, तो उनको प्रिवेंट करता है, यानी ये भी एंटी कैंसरस है, ये डायरेक्ट एंटी कैंसरस है। कैंसर को कम करने में कहीं ना कहीं क्या करते हैं, रोल प्ले करते हैं। So these are some another flavonoids, quercetin, rutin, genistein, ये सारे एंथोसाइनिन नहीं है, ये क्या आपके फ्लेवेनॉल्स हैं। जेनिसिटिन जो है आपका आइसोफ्लेवोन है। कुछ फ्लेवोन्स की बात करते हैं, फ्लेवोन्स सिट्रस फैमिली में मिलते हैं मेनली, ठीक है। तो फ्लेवोन्स के एग्जांपल हैं जैसे कि ल्यूटियोलिन, ठीक है, टेंग्रेटिन एंड नोबेलिटिन। ये फ्लेवेनॉइड है, फ्लेवेनॉइड में भी ये एंथोसाइनिन नहीं है, ये फ्लेवेनॉल्स नहीं है, ये क्या है, फ्लेवोन्स हैं। फ्लेवोन्स मेनली सिट्रस में ही मिलते हैं। तो सारे के सारे फ्लेवोन्स हैं, पर्टिकुलरली ल्यूटियोलिन जो होता है वो ऑलिव में मिलता है, ऑलिव में है। यूज जो है इसका मेडिसिनल यूज है हाइपर टेंशन में और एंटी कैंसरस, ये भी एंटी कैंसरस है।
ओके, टेंगिट्रिन जो होता है ये सिट्रस में मिलता है, ये पैथोजन अटैक से प्रिवेंट करता है, डिफेंस देता है, ठीक है। और नोबेल्टिन जो है ये भी सिट्रस में मिलता है, इसकी भी मेडिसिनल वैल्यूज हैं। कार्टिलेज जो होती है उसको, कार्टिलेज का जो डिग्रेडेशन है उसको इनहिबिट करता है, यानी मेडिसिनल वैल्यू है, इनहिबिट करता है, डिग्रेड नहीं करेगा कार्टिलेज बोन को, उसके डिग्रेडेशन को इनहिबिट करेगा। और प्लांट में भी एक काम करके देता है, प्लांट में क्या करता है, क्लोरोफिल को बचाता है, क्लोरोफिल फोटोलिसिस। अगर लाइट बहुत ज्यादा है और क्लोरोफिल डिग्रेड होने वाला है तो क्लोरोफिल फोटोलिसिस को प्रिवेंट करता है। ओके, तो ये है फ्लेवॉन्स। हमने कुछ एंथोसाइनिन डिस्कस किए, हमने फ्लेवेनॉल्स डिस्कस किए जैसे कि क्वेरसिटिन और रूटिन, हमने आइसोफ्लेवोन डिस्कस किया जैसे कि जेनेसिटिन, हमने फ्लेवॉन्स डिस्कस किए जैसे कि ल्यूटियोलिन, टेंग्रेटिन, नोबेलिटिन, और कुछ फ्लेवेनन्स की भी बात हम करते हैं। फ्लेवेनन्स, तो फ्लेवेनन्स की हम बात कर लेते हैं कुछ, जैसे कि नेरिग्रिन, ठीक है, नेरेंगिन, ये किसमें मिलता है, ग्रेप फ्रूट में, और ये क्या करता है, टेस्ट बिटर करता है, कड़वा बनाता है ग्रेप फ्रूट्स को अगर नेरेंगिन प्रेजेंट है तो। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट फ्लेवोनन है chalcone, examination point of view से पूछा जा सकता है, ये मिलता है टोमेटो में, टोमेटो की पील में। तो ये जो है इसका जो यूज है इसका भी मेडिसिनल है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज में और स्टमक कैंसर में या वायरल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने में। तो ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कैल्कॉन, ठीक है, या चैल्कॉन भी बोलते हैं, टोमेटो से मिलता है, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज में भी यूज किया जाता है, मल्टी यूज है इसके, स्टोमक कैंसर ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है और वायरल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है। एक लास्ट फ्लेवेनॉइड आता है जिसकी कैटेगरी भी फ्लेवेनन है, that is also important, that is catechin. आजकल ग्रीन टी पीना बड़ा ही फैशन में है, तो सोर्स जो है इसका वो होता है ग्रीन टी। ओके, और इसके जो फंक्शन है वो क्या है, ये एंटी माइक्रोबियल है, एंटी माइक्रोबियल। उसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट, ब्लू से लिख रहा हूं इसके फंक्शन, एंटीऑक्सीडेंट, ठीक है। और एप्पल सिडार भी सोर्स हो सकता है इसका, ग्रीन टी तो है, एप्पल सिडार, जहां पे बहुत ठंड पड़ती है वहां पे लोग एप्पल सिडार पीते हैं, पैकेज्ड फूड भी है, पैकिंग में भी आता है, ठीक है, एप्पल का जूस, तो उसके अंदर भी कैटेकिन मिलता है। So these are some flavonoids. We have different, uh, differentiated them in the anthocyanin or the flavonols, flavones, isoflavone or the flavanons.